уपेस्ती चेर्मेन मनोट सोनी ने दे दिया इस्थीफा, कारेकाल खत्म होने से 5 साल पहले ही ईस्थीफा दिया, निजी कारणों से मनोट सोनी ने इस्तीफा दिया जारकारी मिल रही है कारेकाल शुरू होने के एक साल बाद ही इस्तीफा दे दिया 2023 में UPSC चेर्मिन बने थे मनोट सोनी 2029 तक मनोट सोनी का कारेकाल था लेकिन कारेकाल खत्म होने से 5 साल पहले ही स्तीफा दरसल 6 साल का कारेकाल होता है UPSC अध्यक्ष का, एक साल ही अभी मनोद सोनी को हुआ था इस स्पद पर, बिछले साल 16 माई को 2023 वेगी UPSC अध्यक्ष का पदभार सभाला था मनोद सोनी ने, और 6 साल का कारेकाल पूरा होने से पहले ही इस्तीफा उनका, हलांकि व्यक्दिगत कारण बताए जा रहे हैं इसके पीछे, बताए जा रहे है कि उन्होंने निजी कारणों से इस्तीफा दिया है, UPSC के अध्यक्ष मनोद सोनी जुन्होंने निजी कारणों की बचल से कारेकाल खत्मोने से पांट साल पहले ही दे दिया इस्तिफा और इसके पीछे की बच्छा ये बताई है कि निजी कारणों से में इस्तिफा दे रहा हूँ व्यक्तिकत कारण उन्होंने बताए है 2017 से UPSC सदस्य की रूप में उन्होंने कारे किया था जिसके बाद पिछले साल 2023 में 16 माई को UPSC का अध्यक्ष उन्हें बनाया गया था एक महीने पहले ही बताए जारा कि राश्रुपती को अपना इस्तिफा मनोट सोनी ने सौप दिया था अलांकि अभी पता नहीं चल पाए कि से स्वीकार किया जाएगा या पिर नहीं पिये मोदी के करीब ही माने जाते रहे हैं मनोट सोनी जादा डीटेल्स ले लती उश्पर मेरे साथ हमारे संबाद दाता जावेद हुसेन जुडगाए हैं जावेद क्या वाके ही निजी कारण है मनोट सोनी के स्तिफ़े के पीछे या फिर अंदर खाने कोई और जानकारी मिल रही है किस वच्छों से दिया गया स्तिफा देज़ के पारामन्तिया नरयंदर मोदी के बेहत करीबी है और वो यूपीस्टी में आने से पहले जब इसके पहले मेंबर बने 2017 में उसके बाद 2023 के में उनको चेर्मेंशिप मिला यूपीस्टी का तो इसमें UPSC माने से पहले वो दो बार कब उमर के वाइस चांसलर भी रह चुके हैं वरोद्रा में दो यूनिवसिटी में और जब अब जिस से की बात आ रही है हाला कि ये भी फ़बर आ रही है कि पूजा हिलकर का मामला जो है जो UPSC में परजी पेपर और डॉक्यमेंट्स के बेस पर जिस तरीके से नौकरी पाने का मामला सामने है हाला कि इस स्थिफ़ें से कोई लेना देना नहीं बताया जा रहा है लेकिन ये उनके तरफ से जो जानकारी मिली की नीजी कोई कारण दिया गया है जिसके वो इस्तिफ़ा उन्होंने दिया UPSC चेर्में से लेकिन फिलाल अभी ये साफ नहीं हो पाया कि क्या उनके स्थिफ़े को मनजूर कल लिया गया है या नहीं क्योंकि मनोसोनी का जो अब तक का कारेकाल रहा है वो बहुत अच्छा रहा है और रो बहुत ही कम उमर में दो बार वाइस चांसलर रह चुके है तो गुज़ात के दो यूनिवर्सिटीज के और पीम के बहुत करीबी है और जिस तरीके से UPSC का एक कारेवाल दो 2023 उनोंने स वो जानकारी मिले कि वो वापस गुज़रा जाना चाहते हैं वहां किसी प्राइवेट जो है आश्रम है वहां से वा टैच होना चाहते लेकिन ये सब अभी सिफ जानकारी है लेकिन फिलाल यही है कि अभी क्या इस्तिफा एकसेप्ट हुआ यह साफ में पाहिए लेकिन यह सोनी ने यूपीसी शेर्मेंट के पोस्स पे इस्टीफा दे दिया है ये बिलकुल ये भी बताई कि क्या ये इस्टीफा स्विकार होगा या फिर नहीं चुकि बताए जारे कि एक महीने पहले ही राश्रपती को मनुर्ट सोनी ने इस्टीफा अपना दे दिया था नीजी जानों से वज़ा से वो इस जो पोस्ट है यूपीसी शेर्मेन का वो आगे इसको कंटीनियू नहीं करना चाहते हैं और वो चाहते हैं कि उनको यहां से उनके इस्टीफे को मनुदूर किया जाए लेकिन अभी तक की जो जानकारी मैं आपको बता दू कि अभी तक की जानका स्टीफे को मनुदूर नहीं किया गया है अलकि मनो सोनी के तरफ से इस ताफ कहा गया है कि वो एक परसनल वज़ा से वो अब यहां इस चेर्मेंशिफ से हटना चाहते हैं कई अटकले लगाए जारी कि जो हाली में अभी पूजा खेलकर जो मामला आया यूपीसी से फर्जी जो फर्जी तरीके से नौक भी पाने का महमला सामने है इस तरह कोई देना नहीं है अपने परसनल वजह से उन्होंने इस थिफा दिया है लेकिन अटकले कि अटकले जो सबसे प्रताफिस जो सबते और इसका एक्जाम जो है यह यह यूपीसी पूरे अटेश में जो सबसे बिल्कुल और चेर्मिन का इस्तीफा देना भी हैरान भी करता है कि क्या वज़ा रही होगी क्या UPSC में सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है एक्जैन में ये भी सवाल आता है मैंनल आपका शुक्रिया फिलाल जावे दिस पूरी खबर पर जानकारी देने के लिए